प्यारे दोस्तों, वीडियो की शुरुआत में ही मैं आप सभी को अपडेट दे देना चाहता हूँ। आज की डेट में यानी कि 26 मई 2024 के डेट में बिहार स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से कई सारे बड़े अपडेट जारी कर दिए गए हैं, जहाँ पर कि BTSC ANM दस हजार सात सौ के केस के रिगार्डिंग में एक इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। साथ ही में नौकरी को लेकर के, नई बहाली को लेकर के गुड न्यूज आ रहा है, वो भी आप लोग को जानकारी देंगे। कुछ लोगों का सैलरी बढ़ा दिया गया है, इंक्रीज कर दिया गया है, कौन से वो कर्मचारी हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, और भी कई सारे सूचनाएं होने वाले हैं। और जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को वॉच कर रहे हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट जरूर जरूर कर लीजिएगा। अब चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप सभी देख सकते हो, हम लोग सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑफिशियली वेबसाइट पर आए हुए हैं और यहाँ पर ये अपडेट है वो एएनएम के रिगार्डिंग है। जी हाँ दोस्तों, जो भी BTSC ANM दस हजार सात सौ में आवेदन किए हैं उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, ध्यान से समझ लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो ये केस किनके बीच में है, डिम्पल कुमारी और अर्चना कुमारी। आपको पता होंगे ये अर्चना कुमारी जो यहाँ पर जिनका जीत हुआ था हाई कोर्ट में, पटना के हाई कोर्ट में, और बात किया गया था कि 2018 के ही नियमावली के अनुसार बहाली को क्लियर किया जाए। लेकिन जो यहाँ पर सरकार है, जो बिहार सरकार है, उनका भी कहना है कि हम क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के साथ में हैं, यानी कि हम लोग जो नया प्रक्रिया है एग्जाम के ही साथ में है, एग्जाम के ही आधार पे बहाली को कंप्लीट किया जाना चाहिए। तो जो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स ने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किए थे तो उनका अपडेट आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए डायरी नंबर तक मैंने आपको अपडेट भी दिया था। डायरी नंबर यहाँ पर देखिए आया, आ, पहले से ही आया हुआ था, और यहीं पर आप अगर देखिएगा तो SLP नंबर भी आ चुका है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर अब तो मतलब सुनवाई शुरू हो जाएगा यहाँ से भी, अब यहाँ पर जो अपडेट आएगा वो सर्वोपरि रहेगा और उसे सरकार को और सभी को मानना होगा, चाहे संविदा वाले हों सभी हो। तो देखिए सबसे पहली बात, SLP नंबर आ चुका है, उसमें कोई दोहराई नहीं है। सुनवाई की बात है तो सुनवाई में अभी आपको देरी देखने को मिलेगा। अब देरी क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि ये जो यहाँ पर आप कह रहे हो, आपको मैंने जैसा कि अपडेट भी बताया था कि समर वेकेशन अभी आ, सुप्रीम कोर्ट बंद है, ये बात आपको भी जानना है। तो सुनवाई तो अभी नहीं हो सकेगा, स्पेशल केसेस में यहाँ पर होते हैं सुनवाई, लेकिन अगर सरकार भी अगर SLP दायर कर देती, अभी सरकार SLP दायर नहीं की है, जो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के द्वारा है उनके द्वारा तो कर दिया गया है, उनके द्वारा तो यहाँ पर आपको मैंने बताया भी था कि कुछ और भी यहाँ पर किए गए हैं, तो वो सब तो है, पर BTSC या तो सरकार आप बोलिए, सरकार अभी इस पर कोई भी एक तरीके से ना ही केस किए हैं ना ही SLP दायर हुआ है। तो अगर सरकार कर देती है तो आपको स्पेशल केस में अभी भी सुनवाई देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर ऐसा नहीं होता है तो अब आपको यहाँ पर जो गर्मी की छुट्टी जैसे यहाँ पर खत्म होगा, जो समर वेकेशन सुप्रीम कोर्ट का है, वो जैसे ही खत्म होगा उसके बाद आपको सुनवाई देखने को मिलेगा। और इसी बीच में कुछ आपको अपडेट भी देना चाहता हूँ एएनएम की ही रिगार्डिंग में, ध्यान से समझ लीजिए। उसके आगे, उसके बाद हम लोग नई नौकरी का भी अपडेट कुछ है वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए, यूट्यूब पर अभी के समय में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है। क्या हो रहा है कि रोज़ाना एक तरीके से बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो कि इसे धंधा बना लिए। धंधा यानी कि रोज़ाना एक दो तीन चार वीडियो, एक दो बार लाइव आएंगे, एक दो वीडियो डालेंगे और कोई भी सेंस नहीं रहेगा उनका बात कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, क्या वो तर्क दे रहे हैं, कोई भी रियलिटी नहीं रहेगी। अब जैसा कि मैं हूं, मैं आपको आपको मैंने पिछला अपडेट दिया था टोकन नंबर का, और आज SLP नंबर आया, कुछ दिन पहले आया, तो मैं आपको अपडेट दे रहा हूं। और वो लोग का ये काम है कि पुराना पुराना नोटिस, अगर कोई अपडेट नहीं उन्हें मिल रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है क्या बोले, तो वो पुराना कोई नोटिस ले लेंगे और बोलेंगे कि ये वायरल हो रहा है, और वायरल वही खुद कर रहे हैं और उसके बाद उसको बोल रहे हैं कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। तो ये केवल और केवल आपका समय बर्बाद हो रहा है। तो एक तरीके से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप लोग अपना समय का एक सदुपयोग कीजिए, पढ़ाई पर वेस्ट कीजिए, पढ़ाई कीजिए, जो भी आपको करना है वो कीजिए दोस्तों। और बाकी आपको घबराना नहीं है, जैसे ही कोई भी अपडेट आएगा आपका भाई सबसे पहले अपडेट दे देगा, तो उसके लिए निश्चित रहिएगा। कोई अपडेट आता ही नहीं है तो क्या मैं बता दूं ऐसे ही वीडियो में, ये आप समझ लीजिए। बाकी अभी के समय में पैसे भी लिए जा रहे हैं क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के द्वारा से, संविदा कैंडिडेट्स के द्वारा से कि केस लड़ने वाले हैं ऐसे नाम पर। अगर आपको लगता है कि सही हाथों में पैसा जाएगा तो आप दीजिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं किसी से पैसे मांग भी रहा हूँ, तो ये बात आप लोग समझ लीजिए। अब बात करते हैं नई बहाली को लेकर के दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले अपडेट देख लीजिए, कोई पुराना अपडेट नहीं है। उन्नीस पाँच दो हज़ार चौबीस के डेट में अपडेट आया है। स्वास्थ्य विभाग तैयार कर रही है मानव बल का डेटा, यानी कि कितना पद स्वीकृति है, कितना पद रिक्तियां हैं, ये सभी का डेटा यहाँ पर तैयार हो रहा है। और आपको मैं बताना चाहता हूं, डेटा में सबसे पहले नर्स का डेटा तैयार हुआ है, जिसमें कि नर्स में बड़ा यहां पर दिक्कत आया है, यानी कि नर्स में तैतालीस फीसदी पद यहां पर रिक्त पाए गए हैं। ये केवल और केवल एएनएम और जीएनएम दोनों को मिलाकर के बात किया गया है। एएनएम में भी कई सारे यहाँ पर वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगे, जीएनएम में भी। तो एक तरीके से समझ लीजिए कि वैकेंसी आपको जल्द देखने को मिलेगा। अगस्त तक वैकेंसी आने की उम्मीद है, चाहे वो ड्रेसर का हो, चाहे वो जो भी का हो, एएनएम जीएनएम बहुत सारी वैकेंसीज आना चाहिए। अब देखिए सरकार अभी तो आ, मंगल पांडे जी और जो भी यहाँ पर विभागीय मंत्री हैं सभी के सभी विधानसभा चुनाव पर लगे हुए हैं। आप भी देखिएगा, ट्विटर पर जाइएगा तो जो भी उनका बयान आता है वो चुनावी बयान आता है, बाकी कोई भी इसका इधर जो भी उनका विभाग है उसके रिगार्डिंग में कोई अपडेट नहीं आता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कितनी वैकेंसीज आ सकती है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात किया गया कि तैंतालीस फीसदी यहाँ पर सीट खाली है नर्स का, जिसमें कि एएनएम जीएनएम दोनों आ जाते हैं। आ, उसमें रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि सैंतालीस हजार एक सौ तिरासी पद होने चाहिए, जिसमें से कि सत्ताईस हजार सत्ताईस हजार तेरह यहाँ पर स्वीकृति है, यानी कि वर्तमान में कार्यरत है। तो यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो तैंतालीस फीसदी, यानी कि सौ अगर सीट खाली है तो सौ में से यहाँ पर आ, लगभग आप ये मान लीजिए दोस्तों कि संतावन यहाँ पर कार्यरत है, मतलब 100 कहीं पर सीट है तो वहाँ पर संतावन कार्यरत है और यहाँ पर 43 वहाँ पर नहीं कार्यरत है। इस, इसके आधार पे समझिए। बाकी वैकेंसीज कितने पदों पर आएंगे तो यहाँ पर अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पर करीबन 7000 ग्रेड ए नर्स का यहाँ पर पद स्वीकृति है, यानी कि यहाँ पर वैकेंसीज आएंगी। एनए में भी आपको कई सारी वैकेंसीज देखने को मिलेगा। दस हज़ार सात सौ का प्रक्रिया आपको पता है कितना स्लो हो चुका है, तो ये भी बहाली लंबित ही है, अभी भी बहाली पूरी तो नहीं हुई है, आधा प्रोसेस भी एक तरीके से नहीं बोल सकते हो। बाकी इसमें तो टाइम लगेगा, तो बहाली संविदा के आधार पे भी आ सकती है एनएचएम के माध्यम से। अब जैसे ही Vacancy आती है अगस्त के बीच में या फिर अगस्त के बाद में आती है तो मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। तो अभी के लिए ये जान लीजिए कि विभागीय काम कर रही है, रिपोर्ट बना रही है कि कितनी वैकेंसीज कौन कहाँ की जरूरत है। साथ ही में एनएचएम के माध्यम से अपडेट आया है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के माध्यम से कुछ यहाँ पर कर्मचारियों को पाँच प्रतिशत वार्षिक वेतन माह से वृद्धि किया गया है। बहुत ही कम पैसा बढ़ाया गया है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि बहुत पैसा बढ़ा दिया गया है। कुछ यहाँ पर कर्मचारियों का पैसा थोड़ा बहुत बढ़ाया गया है। यहाँ पर पूरा अपडेट आप पढ़ पाइएगा। जो भी यहाँ पर अपडेट्स हैं वो आप पढ़ सकते हो कि एनएचएम के तहत जो भी राज्य स्तरीय पर स्वास्थ्य उपकेंद्रों में यहाँ पर कार्यरत हैं उन सभी कर्मचारी को, या फिर आप कहिए यहाँ पर कर्मचारी या फिर जो भी यहाँ पर वर्तमान वहाँ पर कार्यरत है उन सभी वर्ष 2024-25 में पाँच प्रतिशत वार्षिक मानदेय वृद्धि हेतु भारत सरकार को यहाँ पर एक तरीके से राशि को अनुरोध किया गया है। ये पूरा अपडेट आप पढ़ पाइएगा। तो जैसे ही कुछ अपडेट आता है मैं आप सभी को बता दूंगा। तो इस वीडियो के माध्यम से यही कुछ जानकारी देना था। बाकी धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं कोई इशू में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।